Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, हमारी जो Final Answer Key है UGC NET JUNE 2020 की, वो फाइनली एनटीए ने रिलीज कर दी है और आज आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं कि Commerce और Management के जो examination है उसमें क्या चेंजेस हमें देखने को मिले हैं इस Final Answer Key के अंदर। हालांकि बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं है, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कई सारे सवालों में चेंज आना चाहिए और कई चैलेंज भी हमने किए थे, बट my dear friends, हमेशा की तरह एनटीए कई जो चैलेंजेस हैं उन्हें नहीं मानता और जो आंसर की में, Final Answer Key में जो अमेंडमेंट्स हैं, जो करेक्शंस हैं, आइए उन्हें जल्दी से यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो आइए पहले बात करते हैं Commerce शिफ्ट 1 की। उसके अंदर हमारे पास एक सवाल था, हमें बताना था आरटी एक्ट के बारे में कौन सी स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है और इसके अंदर हमारे पास आंसर जो ओल्ड आंसर की में था वो था बी और ई। बी और ई जो है वो बताया गया था गलत है, ए जो है नहीं बताया गया था कि गलत है। हालांकि ए में छोटी सी गलती थी यहाँ पर कि आपका आरटी एक्ट जो है अक्टूबर 13 को नहीं अक्टूबर 12 2005 से इन्फोर्स आया था, ये छोटी सी गलती थी, पहले उन्होंने इसे इग्नोर किया, अब इस गलती को उन्होंने मान लिया और अपना आंसर रिवाइज करके ऑप्शन 1 दे दिया कि आपकी जो है ऑप्शन नंबर 1 आंसर है ए बी ई, ये तीनों आपकी अब गलत उन्होंने मान ली है, तो ये चेंज यहाँ पे आया है। और इसके बाद एक सवाल था हमारे पास मैच द फॉलोइंग का, और उसके अंदर तो सीधा सीधा गलती पता चल रही थी और यहाँ पे पहले जो आंसर था ऑप्शन 2 दिया था, अब ऑप्शन 1 आंसर दिया है। अब बिल्कुल सही आंसर दिया कि एलएलपी जो है मिनिमम 2 मेंबर्स और बॉडी कॉर्पोरेट भी हो सकती है, पर्टिकुलर पार्टनरशिप स्पेसिफिक पीरियड के लिए, स्पेसिफिक वेंचर के लिए, पार्टनरशिप जो है एसोसिएशन है 2 और मोर इंडिविजुअल्स का, म्यूचुअल एजेंसी का मतलब है कि एक पार्टनर एजेंट भी है, प्रिंसिपल भी है एक पार्टनरशिप फर्म के अंदर, तो ये अब आसानी से बिल्कुल करेक्टली मैच हो रहे हैं और आंसर आपका ऑप्शन नंबर 1 बन रहा है और Final Answer Key में यही आंसर दिया, तो इन्होंने अपने आंसर को ठीक कर लिया, पहले आंसर यहाँ पे गलत प्रोवाइड किया गया था। अगर बात करें Commerce शिफ्ट 2 की, तो उसके अंदर एक सवाल था चैनल कंफ्लिक्ट्स कैन बी, तो इसके अंदर ओल्ड आंसर हमें दिया था ऑप्शन नंबर 2 का कि हॉरिजॉन्टल एंड डायगोनल ये हमारे चैनल कंफ्लिक्ट्स हो सकते हैं, बट ये हमने डिस्कस भी किया था कि चैनल कंफ्लिक्ट्स जो हमारे हैं वो वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल होते हैं, यानी कि ए एंड बी, और इसी आंसर को फाइनल मान लिया गया है। Final Answer Key हमारे पास कह रही है कि ऑप्शन नंबर 3 जो है वो आपका इसका सही आंसर है और ये भी बिल्कुल सही चेंज यहाँ पे आया है। इसके अलावा अगर बात करें Management के पेपर की, तो Management के अंदर एक सवाल था underlying principles of the combined code of the corporate governance and conduct. Corporate governance और कंडक्ट का जो कंबाइंड कोड है उसके अंडरलाइंग प्रिंसिपल्स मैंने डिस्कस भी किया था आपके साथ कि सवाल के अंदर एम्बिग्यूटी लग रही है और पहले आंसर था ऑप्शन नंबर 2 का और अब इसका आंसर हटा लिया। अब आप सभी को इस सवाल के मार्क्स मिल जाएंगे, बहुत ही खुशी की बात है, इस एम्बिगुअस क्वेश्चन को हटा के सबको मार्क्स मिल गए, बहुत ही अच्छा हुआ।
इसके अलावा हमारे मैनेजमेंट के पेपर में एक और सवाल में चेंज आया। At the time of exporting goods from India, what documents are to be filed for custom clearance? तो शिपिंग बिल, एयरवे बिल और आपका पैकिंग लिस्ट, ये ओरिजिनली आंसर में मेंशन थी आपके, बट अब जो नया आंसर रिलीज किया है, नई आंसर की के अंदर Final Answer आया, उसके अंदर इन्होंने ऑप्शन नंबर टू आंसर दिया है। इनवॉइस और कमर्शियल इनवॉइस जो है वो भी पार्ट बनेगा कमर्शियल क्लियरेंस के लिए, और इसीलिए आपका जो आंसर है अब यहाँ पे फाइनल की में ऑप्शन नंबर टू प्रोवाइड किया गया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये था हमारा आज का डिस्कशन, बहुत ही छोटा डिस्कशन था और अब हमारी Final Answer Key आ चुकी है, तो बहुत ही जल्द हमारा फाइनल रिजल्ट भी आ सकता है, कभी भी रिजल्ट आ सकता है। और यहाँ पे अगर आप तैयारी कर रहे हैं अगले एग्जामिनेशन की, तो my dear friends आप हमारे कोर्सेज का भी बेनिफिट ले सकते हैं। Paper 1 के लिए जो कि जनरल पेपर है उसके लिए mini combo pack complete course आपको मिल जाएगा। Paper 2 Commerce और Management के लिए फ्री Snapshot नोट्स मिल जाएंगे, यूनिट वाइज पास्ट पेपर्स मिल जाएंगे, प्रैक्टिकल यूनिट्स का कोर्स मिल जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीरीज जो है बहुत ही जल्द लॉन्च करेंगे। Paper 2 का कंप्लीट कोर्स भी आप अवेल कर सकते हैं और दोनों पेपर भी एक साथ परचेज कर सकते हैं। और एक्स्ट्रा 15% ऑफ फिलहाल आपको मिल जाएगा, प्रोमो कोड अर्ली 15 जो है वो आपको अप्लाई करना होगा। तो thank you मेरे प्यारे दोस्तों, ये था आज का डिस्कशन। अगर आपको पसंद आया तो जरूर अपना प्यार दिखाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and all the best.